Hello friends, hello students, welcome to the English classes. ये class 9 के इंग्लिश के बीहाइव टेक्स्ट बुक का चैप्टर नंबर 8 है, Reach for the top. इसमें दो पार्ट है, फर्स्ट पार्ट है Santosh Yadav and second part है Maria Sharapova. तो संतोष यादव का मैंने क्वेश्चन आंसर, MCQ सारा वीडियो बना के अपलोड कर दिया है। यदि उसको आपने नहीं देखा है तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उसे आप देख सकते हैं। और Maria Sharapova का भी जो कंप्रीहेंशन है उसको मैंने अपलोड कर दिया है। और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम Maria Sharapova का शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। तो आइए बिना देर के हम इसे शुरू करते हैं विथ explanation. ये है understanding the text, short answer type questions. Answer the following questions in about 25 words, यानी निम्नलिखित प्रश्नों के जवाब लगभग 25 शब्दों में दें। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, when was Maria lifted to the world number 1 position in women tennis, यानी महिला टेनिस में मारिया नंबर 1 स्थान पर कब पहुंची? तो इसका आंसर होगा Maria was lifted to the world number 1 position in tennis on Monday 22 August 2005। यानी मारिया महिला टेनिस में विश्व में प्रथम स्थान सोमवार 22 अगस्त 2005 को पहुंची। इसमें सेकंड क्वेश्चन है, how long did it take to her to reach the pinnacle, यानी चोटी तक पहुंचने में उसे कितना समय लगा? तो इसका आंसर होगा it took her just 4 years to reach the pinnacle, यानी उसे चोटी तक पहुंचने में केवल 4 वर्ष लगे। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, how old was Maria when she was packed off to train in the US, यानी जब वह अमेरिका में प्रशिक्षण पाने के लिए गई तब मारिया की अवस्था क्या थी, यानी उम्र क्या थी? तो इसका आंसर होगा Maria was not at 10 when she was packed off to train in the US, यानी मारिया अभी 10 वर्ष की भी नहीं थी जब वह अमेरिका में प्रशिक्षण पाने के लिए गई। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, what thing upset Maria and Elena her mother, यानी मारिया तथा उसकी माताजी एलेना को किस चीज़ ने परेशान कर दिया? तो इसका आंसर होगा a heart wrenching 2 year separation of mother and daughter upset both of them, यानी माँ और बेटी के 2 वर्ष के हृदय दुखाने वाले बिलो जो बिछोह था यानी अलगाव था ने उन दोनों को परेशान कर दिया। 5 नंबर क्वेश्चन है, why did Sharapova use to be so lonely, यानी शारापोवा इतनी अकेली क्यों हुआ करती थी? तो इसका आंसर होगा Sharapova use to be very lonely because she missed her mother terribly, यानी शारापोवा अकेलापन महसूस किया करती थी क्योंकि उसे अपनी माँ की बहुत याद आती थी। 6 नंबर क्वेश्चन है, why did she go to bed at just 8 PM and who disturbed her at 11 PM and how, यानी वह सिर्फ 8 बजे रात्रि को क्यों सो जाया जाती थी और उसे रात्रि के 11 बजे कौन परेशान करता था और कैसे?
तो इसका आंसर होगा she used to go to bed at 8 PM because she was so young, यानी वह 8 बजे रात्रि में सो जाया करती थी क्योंकि वह बहुत अभी छोटी थी। Other tennis pupils disturbed her by coming in at 11 PM and waking up her up and order her to tidy up the room and clean it. दूसरे जो टेनिस खेलने वाले जो शिष्य थे उसे 11 बजे रात दाखिल होकर उसे जगाकर और उसे कमरा व्यवस्थित करने को तथा उसे साफ करने को कहकर परेशान किया करते थे। 7 नंबर क्वेश्चन है, what according to Sharapova happens when you come from nothing and you have nothing. यानी शारापोवा के अनुसार क्या होता है जब आप शून्य से आते हैं तथा आपके पास कुछ नहीं होता। तो इसका आंसर होगा according to Sharapova when you come from nothing and you have nothing then it makes you very hungry and determined. यानी शारापोवा के अनुसार जब आप शून्य से आते हैं तथा आपके पास कुछ नहीं होता तो यह आपको बहुत भूखा तथा दृढ़ निश्चयी बना देता है। 8 नंबर क्वेश्चन है, she bagged the women single crown at Wimbledon in 2004, यानी उसे महिला एकल खिताब विम्बलडन 2004 में जीत लिया। What was the key to it, यानी इसका मूल मंत्र क्या था। इसका आंसर होगा her toughness was the key to her bagging the women single crown at the Wimbledon in 2004, यानी उसकी मजबूती उसके 2004 में विम्बलडन में महिला एकल खिताब जिताने की कुंजी थी। 9 number question, what is Maria Sharapova's mantra for success, यानी Maria Sharapova का सफलता का मंत्र क्या है। तो इसका आंसर होगा her being competitive and hard working is Maria Sharapova's mantra for success, यानी उसका प्रतिस्पर्धात्मक एवं परिश्रमी होना ही Maria Sharapova का सफलता का मंत्र है। 10 नंबर क्वेश्चन है, how can you say Maria is a Russian at heart, यानी आप कैसे कह सकते हैं कि मारिया हृदय से रूसी है। इसका आंसर होगा she says that though the US is a big part of her life yet she is Russian, has Russian citizenship and her blood is totally Russian. यानी वह कहती है कि यद्यपि संयुक्त राष्ट्र मेरे जीवन का एक बहुत बड़ा हिस्सा है तथापि मैं रूसी हूँ, मेरे पास रूस की नागरिकता है और तथा मेरा रक्त पूर्णतः रूसी है। She wants to play the Olympics for Russia, और रसिया के लिए ओलंपिक खेलना चाहती है। Thus we can say Maria is a Russian at heart, और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि मारिया हृदय से रूसी है। 11 number question, mention Maria's hobbies as are described in the lesson, यानी मारिया की रुचियां जैसा कि पाठ में बताई गई हैं बताइए। तो इसका आंसर होगा besides tennis she likes fashion, singing and dancing, यानी टेनिस के अतिरिक्त उसे फैशन, गायन तथा नृत्य प्रिय हैं। They are her hobbies, और ये उसके शौक हैं। 12 number question, what qualities have lifted Maria to the top of the world, यानी किन गुणों ने मारिया को संसार की चोटी तक उठाया है। तो इसका आंसर होगा her dedication to tennis, her professionalism, her toughness and her hard work have lifted her to the top of the world. यानी टेनिस के प्रति उसके समर्पण, उसकी व्यावसायिकता, उसकी कठोरता तथा उसके कठोर श्रम ने उसे संसार की चोटी तक पहुंचाया है। अब इसका हम करेंगे C number appreciating the text, यानी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस, यानी answer the following questions in about 60 words. Friend, इसका हम क्वेश्चन रीड करेंगे और उसकी हिंदी भी बता देंगे, बट इसका आंसर जो है वो काफ़ी लॉन्ग है, तो इसका आंसर मैं राइट कर दूंगा, आप स्क्रीन पे देख के उसको आप लिख सकते हैं और उसको राइट करके आप लर्न कर सकते हैं। तो आइए बिना देर किए इसे हम स्टार्ट करते हैं। इसमें फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, describe little Maria journey from Siberia to the US in your own word. यानी मारिया की साइबेरिया से अमेरिका तक की यात्रा को अपने शब्दों में वर्णित कीजिए। तो इसका आंसर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। Maria Sharapova Siberian girl, she reached the world number 1 position in the women's tennis. इसको आप स्क्रीन को पास करके इसको अपने नोटबुक में नोट कर लें। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, give a brief character sketch of Maria Sharapova, यानी Maria Sharapova का चरित्र चित्रण संक्षेप में कीजिए। इसका भी आंसर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। Maria is a young woman who loves tennis, tennis is her passion. For tennis she has a go to the US where she feel lonely without her parents whom she loves dearly. इसको भी पॉज करके आप राइट कर लें। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, America is important to Sharapova but her blood is totally Russian, explain. यानी अमेरिका शारापोवा के लिए महत्वपूर्ण है किंतु उसका रक्त पूर्णतः रूसी है, समझाइए। तो अभी शॉर्ट में मैंने इसको समझाया ही है, आप इसको डिटरमाइन, इसको आप इस वीडियो को पॉज करके अपने नोटबुक में से नोट डाउन कर लें। Maria Sharapova reaches America to train in tennis. तो हम उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई होगी तो अपने फ्रेंड सर्किल में अपने क्लासमेट के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.